Hello dear friends, welcome to MYSCIENCEACADEMY। आज हम डिस्कस करेंगे आरपीसी द्वारा आयोजित SECOND GRADE SCIENCE का पेपर, जो कि 24 दिसंबर 2022 को इवनिंग शिफ्ट में आयोजित किया गया था। तो ये जो सेकंड पेपर है इसमें हमने फिजिक्स और केमिस्ट्री का पोर्शन डिस्कस कर लिया है। तो यदि आपने उनके वीडियो नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल MYSCIENCEACADEMY की प्लेलिस्ट सेकंड ग्रेड प्रीवियस पेपर्स की जो प्लेलिस्ट है वहां से जाके ये देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। जो बायोलॉजी पोर्शन है उसमें किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आइए देखते हैं। जो हमारा पहला प्रश्न है, इसमें पहला प्रश्न पूछा गया है, इसमें सबसे ज्यादा जो बायोलॉजी में क्वेश्चन पूछे गए हैं 24 दिसंबर को जो पेपर हुआ है उसमें, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन प्लेसेंटा के द्वारा स्रावित नहीं होता? तो देखिए जो चारों ऑप्शन है उसमें से फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ ये प्लेसेंटा के द्वारा स्रावित होते हैं, लेकिन जो पुटकोद्दीपक हार्मोन है ये प्लेसेंटा के द्वारा स्रावित नहीं होता। इसके बाद जो सेकंड है वो फिजिक्स का क्वेश्चन है, थर्ड बायोलॉजी का। इसके बाद जो फोर्थ क्वेश्चन है वो बायोलॉजी का क्वेश्चन पूछा गया है कि लेमार्क द्वारा प्रतिपादित उद्विकास का सिद्धांत कहलाता है। तो इसे हम कहते हैं उपार्जित लक्षणों की वंशागति का सिद्धांत। इसके बाद जो छठा क्वेश्चन है वो भी बायोलॉजी से पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प दीर्घ प्रदीप्तिकाली पौधों का समूह है। तो देखिए जो बी ऑप्शन है हमारा मटर जो गेहूं, ये दीर्घ प्रदीप्तिकाली पौधों का समूह है। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट बात करें तो ये केमिस्ट्री के क्वेश्चंस हैं। इसके बाद नाइन्थ फिजिक्स का है, ये फिजिक्स के क्वेश्चन चल रहे हैं। ट्वेल्थ भी केमिस्ट्री का क्वेश्चन है। फोर्टीन जो क्वेश्चन है वो बायोलॉजी का क्वेश्चन है कि टमाटर, बैंगन व आलू एंजियोस्पर्म आवृतबीजियों के किस कुल से आते हैं। तो ये जो टमाटर, बैंगन जो एंजियोस्पर्म वाले जो पौधे हैं ये सोलेनेसी कुल से आते हैं, यानी कि सोलेनेसी वाला हमारा राइट ऑप्शन इसमें होगा। नेक्स्ट जो इसमें 15 क्वेश्चन पूछा गया था, सिस्टिक फाइब्रोसिस तथा फिनाइल कीटोन्यूरिया जैसी बीमारियां निम्न में से किससे संबंधित हैं? तो ये जो दोनों बीमारियां हैं अलिंग सूत्री अप्रभावी जीन से संबंधित हैं।
अब इसमें नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, त्वचा की वर्णकता में कौन सी धातु के एंजाइम महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं? तो त्वचा की वर्णकता में जो कॉपर है वो एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसके बाद केमिस्ट्री का क्वेश्चन है 18, फिर बायोलॉजी क्वेश्चन पूछा गया है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो देखिए ये जो लीवर है ये सबसे बड़ी ग्रंथि होती है और अग्नाशय क्या है, मिक्स ग्रंथियों में आती है। 19 क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ग एवीज का लाक्षणिक गुण नहीं है? तो देखिए इसमें जो वक्र निवाहिता तंत्र पूर्ण विकसित नहीं होता है, तो इसमें जो ऑप्शन ये दे रखा है ये हमारा रॉन्ग हो जाएगा। इसके बाद 20 क्वेश्चन जो पूछा गया था, डीएनए मानचित्र जो डीएनए को विशिष्ट स्थलों पर विदलित करने के पश्चात विदलन बिंदुओं की अवस्थिति को पहचान कर बनाया जाता है, क्या कहलाता है? इसे हम कहते हैं रेस्ट्रिक्शन मैपिंग, यानी कि थर्ड ऑप्शन हमारा इसमें राइट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है 22, निम्नलिखित में से कौन सा बीज अंकुरण का संबंधक है? तो इसकी बात करें तो जो कुमेरिन होता है वो राइट ऑप्शन इसमें होगा। इसके बाद 23 ये केमिस्ट्री का क्वेश्चन है। 24 है पूर्ण रूप से विभेदित मृदुत्व के कोशिकाओं से अंतरापुलीय एधा एवं कोर्क एधा निर्माण संभव होता है, तो ये होता है डी डिप्रेशन के कारण, यानी कि निर्विभेदन के कारण। नेक्स्ट देखिए, जो नेक्स्ट इसमें ये फिजिक्स के क्वेश्चन है, ये बीच में केमिस्ट्री के क्वेश्चन है। इसमें निम्नलिखित में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो इसमें जो सी एच फोर है, सी ओ टू है, एन टू है, नहीं नाइट्रोजन के ऑक्साइड है, ये सभी क्या है, ग्रीन हाउस गैसेज है, लेकिन जो एन टू है वो ग्रीन हाउस गैस नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पायरिडॉक्सिन है? तो जो विटामिन बी सिक्स है उसे हम पायरिडॉक्सिन के रूप में जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायरस प्रविष्टि के द्वारा अनुलेखन कारक का निष्क्रियकरण जो एक स्थायी प्रकार की कोशिका को दूसरे प्रकार में परिवर्तित कर सकता है, क्या कहलाता है? इसे हम कहते हैं ट्रांस डिफरेंशिएशन, यानी कि फोर हमारा राइट ऑप्शन होगा।
नेक्स्ट फिर केमिस्ट्री का क्वेश्चन है 34 है, क्रिसमस कारक के रूप में जाना जाता है। तो क्रिसमस कारक के रूप में जो हमारा नाइन्थ कारक है वो जाना जाता है। इसके बाद 35 क्वेश्चन, इसमें सूची फर्स्ट का सूची सेकंड से मिलान कीजिए तथा सूचियों से नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर चयन कीजिए। तो देखिए शहतूत का रेशम कीट है, ये बोम्बिक्स मोराई होता है और मूंगा रेशम कीट है, ये एंथेरिया एसामनिस होता है और एरी रेशम कीट है, ये फ्लोसामिया रेशनी होता है और ओक रेशम कीट ये एंथेरिया पेरेनी होता है। यानी कि इसमें जो राइट ऑप्शन हमारा होगा थर्ड होगा। इसके बाद अगर नेक्स्ट बात करें तो ये केमिस्ट्री के क्वेश्चन है 37 फिर क्वेश्चन है, असंवहनीय बीज एवं जटिल उत्तकीय संरचना रहित युग्मोद्भिद पादप जिनमें पीढ़ी एकांतरण पाया जाता है तो वो होते हैं मॉस। नेक्स्ट देखिए ये केमिस्ट्री का, फिर इसमें फिजिक्स के क्वेश्चन आ गए हैं बीच में, फिर केमिस्ट्री का 43 केमिस्ट्री का है, 44 भी, 47 फिर बायोलॉजी का क्वेश्चन है, इसमें हमारा पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कैल्शियम की एक महत्वपूर्ण भूमिका है, तो ये खून का थक्का जमाने में सहायक होता है। इसके बाद जो क्वेश्चन इसमें केमिस्ट्री के क्वेश्चन है, आगे जो इक्यानवा क्वेश्चन है, वर्ग रेप्टिलिया का वर्गीकरण आधारित है, यानी कि ये हमारा होगा जो कैरोटी के टेम्पोरल क्षेत्र में कुछ छिद्रों की अनुपस्थिति, उपस्थिति एवं अनुपस्थिति दोनों इसको सूचित करती हैं। इसके बाद ये जो फिजिक्स के क्वेश्चन है और जो नेक्स्ट हमारा इसमें क्वेश्चन है वो है 54 पे, कोशिकीय कंकाल में होते हैं, तो इसमें होते हैं हमारे माइक्रोट्यूबल, माइक्रोफिलामेंट्स, नलिका एवं सूक्ष्म तंतु।
इसके बाद जो 56 में क्वेश्चन है वो पूछा गया था सही कथन का चयन इसको करना है। तो देखिए इसमें पी सेकंड का अभिक्रिया केंद्र पी सात सौ है, ये भी रॉन्ग है। और जो थर्ड है पी सेवन अभिक्रिया केंद्र पी छह सौ अस्सी है, तो ये भी रॉन्ग है, ये उल्टे सीधे कर रखें। और प्रकाश संश्लेषण में अभिक्रिया केंद्र का निर्माण केवल जेंथोफिल वर्णकों के द्वारा होता है, ये बात भी इसमें रॉन्ग है। तो इसमें हमारा जो केवल राइट था कि ये जो प्रकाश संश्लेषण में प्रकाश अवशोषण हार्वेस्टिंग तंत्र एंटीना कहलाता है। इसके बाद जो क्वेश्चन है नेक्स्ट हमारा बायोलॉजी का, इसमें 58 क्वेश्चन है, बहुकोशिकीय जीवों में निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका प्रचुरोद्भवन एवं वृद्धि का कारक नहीं है? तो देखिए इसमें जो एरिथ्रोपोइटिन है वो राइट आंसर इसमें होगा। इसके बाद ये जो कुछ क्वेश्चन है हमारे फिजिक्स के क्वेश्चन है इसमें। फिर इकसठवां क्वेश्चन बायोलॉजी का क्वेश्चन है कि एंजाइम की तरह कार्य करने वाला न्यूक्लिक अम्ल क्या कहलाता है? तो राइबोजाइम ये कहलाता है। इसके बाद 62 क्वेश्चन है, असंगत द्वितीयक वृद्धि पाई जाती है, तो जो ड्रेसिना होता है उसमें ये असंगत द्वितीयक वृद्धि पाई जाती है। इसके बाद ये बायोलॉजी का क्वेश्चन नेक्स्ट इसमें हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अभिरंजक काम में लिया जाता है? तो ये न्यूट्रल रेड होता है। इसके बाद फिजिक्स के क्वेश्चन है और 68 ये केमिस्ट्री का क्वेश्चन है। 70 जो क्वेश्चन है कि जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस द्वारा पृथक डीएनए के खंडों को एथिडियम ब्रोमाइड द्वारा अभिरंजित कर यूवी विकिरण में अवलोकन करने पर ये डीएनए खंड पट्टिका दिखाई देते हैं, यानी कि ये जो 70 है इसमें ये चमकीले नारंगी रंगों के रूप में दिखाई देते हैं। इसके बाद ये 72 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अस्थिल मच्छियों का लक्षण नहीं है? तो देखो ये जो प्लेकोइड होते हैं इसमें प्लेकोइड शेल इसमें क्या होते हैं, उपस्थित होते हैं, तो ये बात रॉन्ग है और बाकी इनके लिए ठीक है। श्वेत रुधिर कणिकाओं के लिए कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखिए इसमें जो न्यूट्रोफिल हेपेरिन का स्राव करते हैं ये कथन रॉन्ग हो जाएगा।
इसमें जो 74 क्वेश्चन है वो पूछा गया है, जीन चिकित्सा का पहला प्रयोग सन 1990 में एक चार वर्षीय बच्चे में किसकी कमी को दूर करने के लिए किया गया था? तो देखिए एडिनोसिन डाईएमिनेज की कमी को दूर करने के लिए प्रयोग किया गया था। डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट को क्या कहते हैं? तो इसे कार कॉर्नबर्ग एंजाइम हम कहते हैं। इसके बाद ये फिजिक्स का क्वेश्चन है और ये भी 77 फिजिक्स का क्वेश्चन है। फिर केमिस्ट्री के क्वेश्चन है इसमें कुछ। 82 है, नेटम में मादा युग्मकोद्भिद का विकास होता है, तो ये चतुष्की बीजाणु नुज होते हैं ये, यानी कि टेट्रा स्पोरिक होते हैं। इसके बाद केमिस्ट्री के क्वेश्चन है और 84 है, केचुए की जो मासल पेशनी भित्ति बनी होती है, तो ये जो इसमें होते हैं सर्कुलर मसल फाइबर यानी वृत्ताकार पेशीय तंतुओं से बनी होती है। निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी से प्रनाशी, ये इसमें थोड़ा कट गया था, रक्ताल्पा होती है, तो ये जो कोबालामिन होती है उसके कारण ये होती है। इसके बाद देखिए जीन विनिमय की आवृत्ति निर्भर करती है, तो जो कि जीन विनिमय की आवृत्ति की बात करें तो ये दो जीनों की दूरी पे निर्भर करती है। इसके बाद अगर इसमें नेक्स्ट हम क्वेश्चन की बात करें तो रेड डाटा बुक किसके द्वारा प्रकाशित एवं संग्रहित, यानी कि इसका संचालन बोलते हैं वो किसके द्वारा किया जाता है, तो ये आईयूसीएन है, यानी कि the International Union for Conservation of Nature, उसके द्वारा किया जाता है। 90 के बाद इसके बाद केमिस्ट्री के क्वेश्चन है, इसमें ये मैच करना था। निम्नलिखित में दो समूह हैं उसको हमें मैच करना था। तो देखिए जो हमारा एरी सिल्क है वो सामिया सिंथिया रेसनी से संबंधित होता है, और जो मैगट चिकित्सा है वो ल्यूसिलिया सेरिकोटा से, और लाख है वो केरिया लेका से। तो ये जो राइट ऑप्शन होगा हमारा बी इसमें होगा। अब नेक्स्ट इसमें देखिए एक बहुप्रचलित दर्द निवारक एंटी इंफ्लेमेटरी एंटी प्लेटलेट एवं एंटीपायरेटिक दवा है, तो ये होती है एस्पिरिन। नेक्स्ट देखिए 95 ये फिजिक्स का क्वेश्चन है, 96 फिजिक्स का क्वेश्चन है, 97, 98 क्वेश्चन है कि लाल शैवाल में संचित भोज्य पदार्थ है, ये है फ्लोरोडोरिन स्टार्च। इसके बाद देखिए परिपक्व ऊतक के मध्य पाए जाने वाले विभज्योतक का उदाहरण है, तो देखिए ये होता है अंतर्वेशी विभज्योतक। इसके बाद है नेक्स्ट, नेक्स्ट जो इसमें हमारा क्वेश्चन है फेरिटेमा में रक्त ग्रंथियां किन खंडों में पाई जाती हैं, तो ये 4 5 6 खंडों में पाई जाती हैं। ग्राम धनात्मक ग्राही जीवाणुओं के संबंध निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखिए इसमें जो कोशिका का आवरण 3 परतों से बना होता है, ये इसमें रोंग है। शुक्राणु के किस भाग में माइटोकॉन्ड्रिया पाए जाते हैं? तो जो मध्य खंड है उसमें ये पाए जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देखिए ये फिजिक्स का क्वेश्चन है, फिर 107वां क्वेश्चन है, दो प्रजातियों के मध्य अन्योन्य क्रिया जो एक प्रजाति के लिए हितकारी तथा दूसरी प्रजाति के लिए न तो हितकारी है न ही अहितकारी है, ये क्या कहलाती है? तो इसे हम कहते हैं कमेंसलिज्म यानी कि सहभोजिता। इसके बाद जो इसमें हमारा क्वेश्चन नेक्स्ट पूछा गया है वो 110वां क्वेश्चन है। इसमें निम्न में से कौन सा प्रतिरक्षा ग्लोबुलिन रक्त तथा अंतराली द्रव्यों में प्रमुख रूप से व्यवस्थित रहता है और प्लेसेंटा को पार करता है? तो ये होता है आई जी जी। एक सौ ग्यारहवां क्वेश्चन है, वाहक प्रोटीन द्वारा झिल्ली के आर पार अणुओं का दूसरे अणुओं से स्वतंत्र रूप से संवहन करना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है यूनिपोर्ट। इसके बाद इसमें जो बायोलॉजी पोर्शन है इसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसमें करीबन शायद 50 के अराउंड इसमें क्वेश्चन पूछे गए हैं।
114 है, जीवाणुीय कोशिकाओं में बाह्य गुणसूत्रीय इकाई के रूप में पाए जाने वाले स्वयं प्रतिगत वृत्तीय एवं द्विरजकीय अणु क्या कहलाते हैं? तो इन्हें हम कहते हैं प्लाज्मिड। नेक्स्ट इसमें क्वेश्चन है, अंतःत्वचा की कोशिकाओं की कौन सी विशेषता उनके माध्यम से होने वाले जल परिवहन को बाधित करती है? तो देखिए जो कैस्पेरियन पट्टी है इसकी उपस्थिति बाधित करती है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए कि भारत का वन्यजीव संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये हमारा कहाँ स्थित है? देहरादून में स्थित है। प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले प्रतिवाष्पोत्सर्जक का एक उदाहरण है <coughs> एब्सिसिक अम्ल। क्रेसुलेशियन अम्ल उपापचय में ऑक्जेलो एसीटेट का अपचयन मिलेट में किस एंजाइम की उपस्थिति में करता है? तो ये मेलेट डिहाइड्रोजेनेस या मेलेट डिहाइड्रीनेज। इसके बाद ये फिजिक्स की क्वेश्चन है और ये केमिस्ट्री की क्वेश्चन आ गए हैं कुछ। 126वां क्वेश्चन है, लेमनिया पेरेग्रा में कवच का घूर्णन प्रभावित करता है। ये जो मात्रक जीनों के द्वारा प्रभावित करता है। आवर्त बीजियों में एक नर युग्मक का दो ध्रुवीय केंद्रकों से संलयन क्या कहलाता है? <coughs> ये त्रिसंलयन कहलाता है। निम्नलिखित में से कौन सा अपरिमित प्रकार का पुष्पक्रम नहीं है? तो इसमें जो हेलिकोइड है वो राइट आंसर इसमें होगा। इसके बाद जो सभी क्वेश्चन शायद इसमें टीचिंग मेथड के हैं, तो ये इसमें बायोलॉजी के क्वेश्चन थे। Thanks for watching the video.